हेलो दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने फर्स्ट यूनिट आपके फ़र्स्ट पेपर का डिस्कशन कर लिया है और इस वीडियो में हम बात करेंगे सेकंड यूनिट के बारे में। सेकंड यूनिट का नाम है सीखना, बुद्धि और अभिप्रेरणा। सीखने के मोस्टली जो सभी बिंदु रहे हैं उनको हमने फर्स्ट यूनिट में डिस्कस कर लिया है। आपने अगर फर्स्ट वीडियो ठीक से देखा होगा तो आपको फर्स्ट यूनिट अच्छी तरह से आ गया होगा। इस वीडियो में हम जो फोकस करेंगे वो बुद्धि पर और उसके बुद्धिलब्धि और बुद्धिलब्धि को ज्ञात करने के सूत्र के बारे में करेंगे और साथ ही साथ अभिप्रेरणा को जानने के बारे में डिस्कशन करेंगे। सेकेंड यूनिट आपका दस नंबर का है, तो मैं कोशिश करूंगा उन सभी बिंदुओं के बारे में चर्चा करने की जिनसे आप अपने दस नंबर इस सेकेंड यूनिट से अच्छी तरह से कंप्लीट कर लें। आइए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। चैनल पर नए हैं तो Subscribe कर लीजिए इसी तरह के और इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिए। पहला बिंदु डिस्कस करते हैं। देखिए बुद्धि लब्धि के बारे में हम जानते हैं। बुद्धि लब्धि यानी कि आईक्यू, जिसका जो संबंध होता है वो मानसिक आयु एमए यानी कि मेंटल जो एज है और वास्तविक आयु यानी कि क्रोनोलॉजिकल जो एज है उसके जो अनुपात है उसको सौ से गुणा करके प्राप्त किया जाता है। अभी आपको ठीक से समझ में नहीं आ रहा होगा, बट नीचे अभी हम इसका सूत्र जो फॉर्मूला देखेंगे उसमें आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। तो इनके जो परीक्षण हैं उनमें व्यक्ति के प्राप्तांकों की गणना विभिन्न जो आयु समूह है बच्चों के औसत प्रदर्शन के आधार पर की जाती है। यहाँ पर देखिए अब हम बात करते हैं बुद्धि लब्धि ज्ञात करने के सूत्र के बारे में। I Q is equal to क्या है, मेंटल एज यानी कि एम ए और बटा में क्या है क्रोनोलॉजिकल एज यानी कि सी ए और इसको मल्टीप्लाई करा है हंड्रेड से। अगर आपको मेंटल एज पता करनी है और आपको I Q दी है, क्रोनोलॉजिकल एज दिया है, तो दोनों को डाल करके आप इस तरह से समीकरण को सोल्व करके मेंटल एज पता कर लेंगे। अगर आपको दिया है, मान लीजिए कि I Q दिया है आपको और क्रोनोलॉजिकल एज दिया है, मेंटल एज आपको पूछता है, तो फॉर्मूला में आपको सारा मान रख करके, सारी जो एज है वो रख करके आपको ज्ञात कर लेना है। आपको दो एज तो यहाँ पर दे देगा, कोई भी क्वेश्चन आपको इस तरह से पूछता है एक नंबर का दो नंबर का, तो आपको तीन में से आपको क्या देगी, एक तो I Q है, एक मेंटल एज है, एक क्रोनोलॉजिकल एज है। तीनों में से एक चीज़ आपको पूछेगा और दो चीज़ आपको दे देगा, तो दो की एज आपको पता लग जाएगी। मान लो मेंटल एज और आपको क्रोनोलॉजिकल एज दोनों पता है तो आप I Q आसानी से निकाल लेंगे हंड्रेड से मल्टीप्लाई करके। और अगर आपको इन दोनों में से कुछ पूछता है तो आप इस तरह से समीकरण को सोल्व करके आसानी से निकाल सकते हैं। हार्ड कोई प्रोसेस नहीं है, आसानी से आप इसको सोल्व कर पाएंगे। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, देखिए बिने साइमन परीक्षण के बारे में बात करते हैं। बिने साइमन परीक्षण में भाषाई ज्ञान, गणितीय योग्यता, प्रत्यक्षीकरण, विभेदीकरण, स्मृति, तुलनात्मक योग्यता, वाचन योग्यता, आलोचनात्मक योग्यता व अमूर्त संकल्पनाओं को परिभाषित करना आदि योग्यताओं का मापन करने का प्रयास किया गया है। तो बिने साइमन परीक्षण भी आपको ध्यान रखना है, एक नंबर का प्रश्न आपके आ सकता है। इसके बाद में अब हम बात करते हैं वेस्लर वेलिव्यू मापन के बारे में। देखिए वेस्लर ने बच्चों एवं वयस्कों की बुद्धि मापने के लिए अलग अलग परीक्षण तैयार करे और जो कि वेस्लर वेलेब्यू मापनी कहलाते हैं। एक नंबर का प्रश्न आपको पूछा जा सकता है कि वेस्लर वेलेब्यू मापनी किसे कहते हैं, तो बुद्धि के मापने के लिए जो परीक्षण करेगी उनको वेस्लर वेलेब्यू मापनी कहा जाता है।
ये भी आपको ध्यान रखना है। इसके बाद में आगे बढ़ते हैं, अगला बिंदु आता है अभिप्रेरणा व सीखने में क्या संबंध है। अभिप्रेरणा यानी कि मोटिवेशन और सीखना आपको हमने फर्स्ट यूनिट में कंप्लीट डिस्कशन कर ही लिया है, तो दोनों का संबंध क्या है। तो ये देखिए, यदि बच्चे में सीखने की इच्छा इच्छा विकसित होगी तो वह सीखना सुगम होगा, सरल होगा, आसानी से वह सीख पाएगा और सीखने के प्रति उसकी रुचि बढ़ेगी। तो बच्चों की इच्छा एक ऐसा आंतरिक प्रेरक है जो बच्चों में ध्यान केंद्रित करने में सहायक होती है। प्रशंसा एक प्रकार से पुरस्कार का ही रूप है जिसके द्वारा किसी वांछित एवं अच्छे कार्य करने की संभावना बढ़ जाती है। ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद में हम, हम बात, बात करते हैं अब आंतरिक एवं बाह्य अभिप्रेरणा के बारे में। सबसे पहले हम बात करेंगे, इधर देखिए एक संबंध के रूप में बात करेंगे आंतरिक अभिप्रेरणा और बाह्य अभिप्रेरणा का साथ साथ में। तो देखिए पहला बिंदु आपको ध्यान रखना है, आंतरिक अभिप्रेरणा ये बाह्य परिस्थितियों से प्रभावित नहीं होते हैं। आंतरिक अभिप्रेरणा बाह्य परिस्थितियों से प्रभावित नहीं होती है, जबकि बाह्य जो अभिप्रेरणा है वो बाह्य परिस्थितियाँ देकर के अभिप्रेरित कर लेती है और प्रभावित होती है। दूसरा बिंदु है आंतरिक अभिप्रेरणा कार्य ही आनंद और ऊर्जा देती है और बाह्य अभिप्रेरणा प्रेरकों से आनंद और ऊर्जा की प्राप्ति होती है। तीसरा बिंदु है ये सभी परिस्थितियों में बनी रहती है आंतरिक अभिप्रेरणा, और जो बाह्य अभिप्रेरणा है ये परिस्थितियों के अनुसार बदलती रहती है। चौथा बिंदु क्या है, ये लक्ष्य केंद्रित होती है आंतरिक अभिप्रेरणा, और चौथा बिंदु बाह्य अभिप्रेरणा के लिए है लक्ष्य संकेंद्रण में प्रेरकों का महत्वपूर्ण योगदान होता है और ये लक्ष्य केंद्रित नहीं होती है। इसके बाद में पांचवा बिंदु क्या है, पांचवा बिंदु है कि आंतरिक अभिप्रेरणा एक निश्चित सीमा तक ही कार्य कर सकती है, जबकि बाह्य जो अभिप्रेरणा है वो आंतरिक अभिप्रेरणा समाप्त होने के बाद में बाह्य अभिप्रेरणा का कार्य प्रारंभ हो जाता है और उसके बाद में भी कार्य करते रहती है। तो आंतरिक अभिप्रेरणा और जो बाह्य अभिप्रेरणा है उनके बारे में भी आपको जानकारी रखनी है। अब हम बात करते हैं गिलफर्ड का त्रिआयामी सिद्धांत के बारे में। तो देखिए गिलफर्ड का विचार था कि बुद्धि के सभी तत्वों को तीन आयामों में विभाजित किया जा सकता है। पहला आयाम है संक्रिया, दूसरा है विषय वस्तु और तीसरा है उत्पादन। सबसे पहले हम बात करेंगे संक्रिया को लेकर के। तो संक्रिया से तात्पर्य व्यक्ति द्वारा की जाने वाली मानसिक प्रक्रिया के स्वरूप से होता है। इसके पांच भाग हैं। संक्रिया जो पहला आयाम है उसके कितने भाग हैं, पांच भाग हैं। पहला है मूल्यांकन, दूसरा है अभिसारी चिंतन और तीसरा है अपसारी चिंतन, चौथा है स्मृति और पांचवा है यहाँ पर संज्ञान। पहला हमने आयाम डिस्कस कर लिया है। दूसरा आयाम है विषय वस्तु। विषय वस्तु आयाम के भी पांच भाग हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं विषय वस्तु आयाम की परिभाषा को लेकर के। तो देखिए इस विमा से तात्पर्य क्या है कि उस क्षेत्र से होता है जिससे सूचनाओं के आधार पर संक्रियाएं होती है। इसको भी किस कितने भागों में बांटा है, पांच भागों में। पहला है दृश्य, दूसरा है श्रव्य, तीसरा है सांकेतिक, चौथा है शाब्दिक और पांचवा है व्यवहारात्मक। अब हम बात करते हैं तीसरा आयाम उत्पादन के बारे में। उत्पादन में देखिए विषय वस्तु एवं संक्रिया के योग के परिणाम से उत्पादन कहा जाता है। इन दोनों के योग को, विषय वस्तु और संक्रिया के योग को। और यहाँ पर इसके छह भाग होते हैं। पहले दो आयाम हैं उनके पांच भाग होते हैं और तीसरे आयाम के उत्पादन आयाम के छह भाग होते हैं। पहला इकाई, दूसरा है वर्ग, तीसरा है संबंध, चौथा है तंत्र या प्रणाली और पांचवा है रूपांतरण, छठा है अनुप्रयोग। तो इस तरह इस तरह से आपको गिलफर्ड के जो त्रिआयामी सिद्धांत हैं उनको भी आपको ध्यान रखना है।
आगे बढ़ते हैं, अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट हमारे सामने आता है गार्डनर का बहुबुद्धि सिद्धांत। बहुबुद्धि सिद्धांत का जो विकास है गार्डनर के द्वारा उन्नीस सौ तिरासी में किया गया। इस सिद्धांत में गार्डनर ने यह स्पष्ट किया कि बुद्धि का जो स्वरूप है वह एक कारकीय ना होकर के बहुकारकीय होता है। गार्डनर ने मुख्यतः सात तरह की बुद्धि का वर्णन किया। उसके बाद में उन्नीस सौ अट्ठानवे में उन्होंने इसमें आठवां प्रकार तथा दो हज़ार में उन्होंने इसमें नौवां प्रकार भी जोड़ा। इस तरह से गार्डनर ने अब तक बुद्धि के नौ प्रकार बताए जो कि निम्नलिखित हैं। आइए उनके बारे में जानते हैं कौन कौन से नौ प्रकार दिए गार्डनर ने। पहला है भाषाई बुद्धि, दूसरा है तार्किक गणितीय बुद्धि, तीसरा है स्थानिक बुद्धि, चौथे नंबर पर है शारीरिक गतिक बुद्धि, पांचवें नंबर पर है सांगीतिक बुद्धि, छठे नंबर पर है अंतःव्यक्तिक बुद्धि, सातवें नंबर पर है व्यक्तिगत अन्य बुद्धि, आठवें नंबर पर है प्रकृतिवादी बुद्धि, नौवें नंबर पर है अस्तित्ववादी बुद्धि। तो इस तरह से गार्डनर ने नौ बुद्धियों के बारे में बात करी, तो नौ बुद्धि भी आपको ध्यान रखनी है। अब हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अभिभावकों और शिक्षकों से सीखने के प्रति क्या अपेक्षाएं की जाती हैं। तो पहले हम बात करते हैं अभिभावकों के लिए। अभिभावकों से यह अपेक्षा की जाती है कि वे बच्चों को स्नेहयुक्त वातावरण में रखें ताकि बच्चे सदैव स्वयं को सुरक्षित पावें, सुरक्षित समझें। तो एक नंबर का प्रश्न आपको पूछा जा सकता है। इसके बाद में आप बात करते हैं शिक्षकों से क्या अपेक्षा की जाती है। तो शिक्षकों से अपेक्षा रहती है कि बच्चों को सीखने, समझबूझ विकसित करने, उनको निर्णय लेने, समस्याओं को हल करने, लक्ष्य निर्धारित करने हेतु सहायता प्रदान करें और उनका मार्ग प्रदर्शन करें, उनकी सहायता जितनी हो सके वो करें। शिक्षकों का यह अपेक्षा की जाती है। और अब हम बात करते हैं अभिप्रेरणा की अवधारणा व प्रक्रिया के बारे में। तो देखिए, बच्चों को अपनी रुचि के अनुसार कार्य करने, लक्ष्य लक्ष्य हासिल करने तक जुटे रहने हेतु प्रेरित करने को अभिप्रेरणा कहते हैं, मोटिवेशन कहते हैं। अभिप्रेरणा की जो प्रक्रिया है उसको मुख्यतः तीन सोपानों में बांटा जा सकता है। तीन सोपान उसके माने गए हैं। पहला है आवश्यकता, दूसरा है प्रणोद और तीसरा है यहाँ पर प्रोत्साहन। इसको अच्छे से समझने के लिए एक सारणी यहाँ पर दी है, एक डायग्राम दिया है। उसमें देखिए पहले क्या है कि आपको कोई भी काम करने के लिए आवश्यकता होनी चाहिए उसकी, फिर प्रणोद उसका आता है चालक, उसके प्राणी में जो आंतरिक तनाव और जो बल है उस कार्य को करने के प्रति रुचि जागृत करना, तो वो यहाँ पर रहता है। उसके बाद में प्रोत्साहन जो उद्दीपन है वो यहाँ पर तैयार रहता है, लक्ष्य प्राप्ति व सुरक्षा व संतोष यहाँ पर इसके अंतर्गत आता है। तो ये एक जो साइकिल है ये भी आपको ध्यान में रखनी है। तो इस तरह से दोस्तों हमने कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं को इस वीडियो में डिस्कशन कर लिया है और एग्जाम टाइम में दोस्तों हम एक रिवीजन क्लास के अंतर्गत कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं को और डिस्कस करने वाले हैं। बट अभी के लिए आपको कम समय में इन सभी बिंदुओं को जरूर से याद कर लेना है। उम्मीद करता हूँ सारे डाउट्स आपके इस वीडियो में दूर हो गए हैं। फिर भी कोई डाउट रहता है, फिर भी कोई आपकी समस्या रहती है इस टॉपिक से रिलेटेड, इस यूनिट से रिलेटेड या इस पूरे सब्जेक्ट से रिलेटेड, तो आप कमेंट करके जरूर बताइए। चैनल पर नए हैं तो Subscribe कर लीजिए इसी तरह के और इंपॉर्टेंट वीडियोज़ के लिए। जल्दी मिलेंगे एक नए वीडियो में कुछ नई जानकारियों के साथ। Thank you for watching this video.